मोधिसने मामले में सुप्रिम कोर्ट ने राहूल गांधी को बड़ी राहत दी है सुप्रिम कोर्ट ने इस मामले में फैसला सुनाते हुए राहूल गांधी की सजा पर रोक लगाई है इस राहत को सिर्सा की जिला कॉंग्रेस कमेटी ने जशनी के रूप में मनाया काफी संख्या में कॉंग्रेस नेता और कारिकर्टा कॉंग्रेस भवर में खटा हुए और धोर नगाडों की थाप पर नाशते हुए मिठाई बाठ कर एक दूसरे का मूल मिठा करवाया इस मौके पर कारिकर्टा उन्हें आतिश पाजी भी की कॉंग्रेस कारिकरताओं ने कहा कि राहूल गांधी को सार्जिश के तहत फजाये गया था मानिमी सरवोच नियाले ने इस मामडे में बड़ी रहती है उन्होंने कहा कि अब कॉंग्रेस विपक्ष की भूमी का और भैतर धंग से निभाएगी सुप्रिम कोट ने वह फैसला आज रोक लगा कर और सदस्ता भाल करके दिखा दिया है कि हमेशा ही सच्चाई की जीत होती है और कांग्रेस के करेकरताओं वहीं महिंद्रकड के भगवान पर शुराम चौक पर भी कांग्रेस पार्टी के कारेकरताओं में खुशी देखने को मिली कारेकरताओं ने रहुल गांधी की सदस्ता बहाल करने पर लड़ू बाट कर पटा के चला कर खुशी मनाई कहा कि सुप्रिम कोर्ट पर हमें गर्व है अज सुनवाई की जीत हुई है इसके लिए हम खुशी मना रहे हैं उन्होंने कहा कि नफरत के बाजार में प्यार की जीत हुई है आज बेसिकली जो हमारे आदरेनिय नेता राहूल गांधी की सदस्ता जो की रद कर दिए इसके बहाली हुई है उसकी खुशी आपको कांग्रेस कारेकरताओं में नजर आ रही होगी ये बेसिकली बीजेपी सरकार के दोवारे एक जोटी बात में भी जुटा मुकदमा था और धुटा मुकदमा था आखिर में परमात्मा की करपा से सच्चाई की जीत हुई और हमारे आदरेनिय नेता राहूल गांधी की जो सदस्ता बहार हुई है कांग्रस कारकरताओं का कहना है कि मनिपूर और मेवाज जैसे मामलों को राहूल गांधी लोकसभा में प्रमुकता से उठाएंगे ताकि इन दोनों मामले में उचित कारवाई हो राहूल गांधी को मिली राहत से पूरे देश में खुशी की लहर है और सभी जगा इसी तरह से जश्न मनाये जा रहे हैं राहूल गांधी को मिली राहत पर आपकी क्या राय है हमें कमिंट कर ज़रूर बताएं सिर्सा से कश्मी कमबोज और महेंदर गर से राधिर शाम की रिपो